नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar। हाल ही में आई बायोपिक फिल्म Thackeray को बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त सफलता मिली है। फिल्म को मिली ज़बरदस्त सफलता के बाद अब फिल्म के निर्माता Sanjay Raut दूसरी बायोपिक फिल्म की तैयारी में जुट गए हैं। खबरों की मानें तो Sanjay Raut former defence minister George Fernandes की बायोपिक फिल्म की तैयारी कर रहे हैं। दरअसल अभी दो दिन पहले ही लंबी बीमारी के बाद देश के former defence minister George Fernandes का निधन हो गया था। नेता से फिल्म निर्माण के क्षेत्र में आए Sanjay Raut ने इस बात का खुलासा किया है। दरअसल फिल्म की कहानी पर बहुत पहले से ही काम चल रहा था। फिल्म की कहानी लगभग पूरी कर ली गई है।
खबरों के।
मुताबिक अब फिल्म मेकर्स फिल्म के लिए स्टार कास्ट फाइनल करने में जुट गई है। डिफेंस मिनिस्टर George Fernandes पर बनने वाली इस बायोपिक फिल्म में हिंदी और मराठी दोनों भाषाओं में रिलीज की जाएगी। खबरों के मुताबिक film October fame director Sujit Sircar को फिल्म के निर्देशन के लिए बोला जा सकता है। सुजीत सरकार Sanjay Raut के एक अच्छे फ्रेंड भी हैं। फिल्म मेकर्स के मुताबिक फिल्म मुख्य रूप से डिफेंस मिनिस्टर George Fernandes की जिंदगी पर मुख्य पहलुओं को रूपले पर्दे पर उतारेगी। इस बायोपिक फिल्म में सन 1950 से लेकर सन 1975 की इमरजेंसी तक की कहानी को मुख्य तौर पर दिखाया जाएगा। बताया यह भी जा रहा है कि फिल्म में बाला साहेब Thackeray और George Fernandes की दोस्ती के किस्सों को भी कहानी में जगह दी दी गई है। डिफेंस मिनिस्टर George Fernandes पर बनने वाली इस बायोपिक फिल्म के स्क्रिप्ट का काम पूरा कर लिया गया है और उम्मीद की जा रही है कि फिल्म की शूटिंग मार्च से शुरू कर ली जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।